अगर आपके साथ भी ये सारी समस्या है जो मैं इस वीडियो में बता रही हूँ तो ये समझिए कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी नहीं होगी, आपकी केवल ही केवल सीजर डिलीवरी होगी। और किन कंडीशन में नॉर्मल डिलीवरी होती है, दोनों के बारे में आज के वीडियो में मैं बताने वाली हूँ। हेलो फैमिली, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, जब एक महिला प्रेगनेंसी कंसीव करती है तो उसे बस यही एक ललक रहती है जानने की कि मेरी नॉर्मल डिलीवरी होगी या सिजेरियन डिलीवरी होगी। ये जो है सिजेरियन डिलीवरी की चलन काफ़ी हो गई है, इसीलिए महिलाएँ जो है डर जाती हैं। बट आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, जो मैं इस वीडियो में बता रही हूँ उस चीज़ को समझिए और समझने की कोशिश करिए। देखिए, सीजर डिलीवरी आपकी कैसे होती है। सीजर डिलीवरी अगर आपका प्लेसेंटा लो लाइन है या फिर अगर आपकी प्रेगनेंसी में कोई भी ए टू जेड कोई भी कॉम्प्लिकेशन है, इसके अलावा अगर आपकी प्रेगनेंसी में हल्की फुल्की स्पॉटिंग हो रही है, ब्लीडिंग हो रही है, यानी एक से लेके नाइन मंथ ये समझिए, या फिर अगर आपका शिशु जो है आपके गर्भ में कमज़ोर है, आपके गर्भ में पानी की थैली में पानी की कमी है, इसके अलावा अगर आपका शिशु आपके गर्भ में ही पोटी कर दिया है, पहला जो उसकी पोटी है ना, अगर वो गर्भ में ही कर देता है, इसके बाद अगर आपका नाइन मंथ पूरा हो गया है, ड्यू डेट निकल गई है, इसके बाद भी अगर आपका लेबर पेन नहीं आ रहा है, तो इन सारे कंडीशन में जो है डॉक्टर रिस्क नहीं लेते हैं, तुरंत ही सीजर डिलीवरी का फैसला ले लेते हैं और तुरंत सीजर डिलीवरी कर दी जाती है। क्योंकि यहाँ पे आपकी नाइन मंथ की मेहनत है, आपको भी बचाना ज़रूरी है, आपके शिशु को भी बचाना ज़रूरी है, तो इन सारे कंडीशन में सीजर डिलीवरी हो जाती है। अब मैं बताती हूँ कि उन कंडीशन में सीजर डिलीवरी कैसे होती है जो कि आपका हर चीज़ नॉर्मल रहता है, यानी कि एक से नाइन मंथ आपको कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, हर चीज़ नॉर्मल है, आप बिल्कुल अच्छे से अपना सारा वर्क कर रही हैं, सारा काम कर रही हैं, सारा अच्छे से फूड ले रही हैं, बेबी का भी वेट अच्छा है। बट जब आप लेबर रूम में जाती हैं तो वहाँ पे कुछ कंडीशन आ जाते हैं जिससे कि जो डॉक्टर है उसको आनन फानन में तुरंत ही सीजर डिलीवरी करनी पड़ती है। वो कंडीशन क्या होती है? वो कंडीशन ये होती है कि जब आपका लेबर पेन शुरू हो रहा है और जब लेबर पेन शुरू होता है तो उसमें शिशु की धड़कन गिरने लगती है। अगर आपका सर्विक्स का मुंह नहीं खुल रहा है और शिशु की धड़कन लगातार गिर रही है, शिशु की धड़कन नापने के लिए एक मशीन आता है, उससे बार बार आपके पेट पे, स्टमक पे वो मशीन डाल के और शिशु की धड़कन नापा जाएगा। अगर आपका शिशु का धड़कन बाई चांस गिरना शुरू हो गया तो तुरंत इस केस में डॉक्टर जो है आपको सीजर करती है। दूसरा, अगर आपका शिशु लेबर पेन शुरू हो गया है और आपका शिशु ने कहीं उसमें गंदा पानी पी लिया है या फिर उसमें पोटी कर दिया है, तो तुरंत ही इस सिचुएशन में भी जो है डॉक्टर आपको सीजर करेगी। तीसरा कंडीशन है, अगर आप जो है लेबर पेन बर्दाश्त नहीं कर पा रही है, अगर आपको लेबर पेन आ रहा है और आपकी धड़कनें बढ़ने लग रही हैं, आपका बीपी फ्लक्चुअल हो रहा है, आपका बीपी हाई लो हो जा रहा है, तो इस सिचुएशन में भी डॉक्टर आपको सीजर डिलीवरी करती है। इसके अलावा अगर आपको लेबर पेन तो आ रहा है लेकिन सर्विक्स का मुंह नहीं खुल रहा है, कितना हूँ लेबर पेन आ रहा है, कितना हूँ डॉक्टर मेडिसिन दे रही है, हर चीज़ दे रही है, लेकिन यहाँ पे आपका जो सर्विक्स है वो खुलने का नाम नहीं ले रहा है, तो इस कंडीशन में भी डॉक्टर आपको क्या करती है, तुरंत ही सीजर डिलीवरी की सलाह देती है, तुरंत सीजर डिलीवरी कर देती है। इसके अलावा जो महिलाएं उनका लेबर पेन भी आ गया, उनका सर्विक्स का मुंह भी खुल गया, पुश नहीं करती हैं, मैं बार बार बताती हूँ कि पुश कैसे करना है। जब पुश नहीं करती हैं तो क्या होता है, बच्चा अंदर फंसा हुआ रह जाता है। जब धक्का लगाएंगी, पुश करेंगी तो ही शिशु बाहर निकलेगा, नहीं लगाएंगी, नहीं करेंगी तो शिशु अंदर ही फंसा रहेगा। तो इस सिचुएशन में भी डॉक्टर जो है लाख कोशिश करके थक जाती है लेकिन नहीं शिशु बाहर निकलता है, तो डॉक्टर आपका सीजर कर देती है। इसके बाद अगर आपका शिशु उल्टा, आड़ा, तिरछा या फिर गले में गर्भनाल लपेट लिया है तो भी आपकी डिलीवरी सीजर से ही होती है। ट्विंस बेबी होते हैं तो भी आपकी डिलीवरी सीजर से ही होती है। तो ये सारे सिचुएशन में डॉक्टर आपको सीजर का सलाह देती है, तो आपका भलाई इसी में है कि आप सीजर करवा लें। अब जानते हैं कि आपको कौन सा सिम्टम्स नज़र आता है जब आपकी नॉर्मल डिलीवरी का जो है समय आ जाता है, आपका जो नॉर्मल डिलीवरी का संकेत दिखने लगता है। सबसे पहला सिम्टम्स है कि आपका शिशु हेड डाउन पोजीशन में आ गया है। अगर आपका शिशु हेड डाउन पोजीशन में आ गया है तो आपका नॉर्मल डिलीवरी ही होता है। अगर आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि नहीं मेरा म्यूकस निकल रहा है, मुझे लेबर पेन आ रहे हैं, तो भी आपको नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसके बाद अगर आप वॉकिंग करती हैं, अभी मैंने जो बताया पुश वाला सिस्टम, उसमें आपको पुश करने का तरीका पता होना चाहिए, यानी कि आपको ब्रीदिंग एक्सरसाइज की टेक्निक पता होनी चाहिए कि कैसे लेना है, कैसे छोड़ना है। इससे आपको नॉर्मल डिलीवरी की प्रोसेस में है काफ़ी आसान आसानी होती है और इस नॉर्मल डिलीवरी की चांस भी इससे बढ़ जाती है। इसके अलावा अगर आप नाइन मंथ, ये नहीं कि नाइन मंथ कुछ नहीं किया और आ गए, नाइन मंथ में आ गए और अपना आप डिलीवरी की प्रोसेस जो है होने वाली है तो अपना आप नॉर्मल डिलीवरी की प्रक्रिया शुरू कर दिए, वॉकिंग करने लगे, ये करने लगे, वो करने, तो इससे आपका जो है फ्लेक्स जो सर्विक्स है वो फ्लेक्सिबल नहीं होगा। अगर आपको नॉर्मल डिलीवरी चाहिए तो एक से नौ महीने आपको मेहनत करना पड़ेगा तो ही नॉर्मल डिलीवरी होगी। तो एक से जब आप प्रेगनेंसी कंसीव कर लेती हैं और आपकी प्रेगनेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है तो आपको समय से सोना, समय से जगना, इसके अलावा आपको जो है समय से डाइट लेना और अच्छी हेल्दी डाइट लेना, इसके बाद आपको वॉकिंग करना, एक्सरसाइज करना, घर के हल्के फुल्के काम करना, ये सारे चीज़ करेंगी तो आपको नॉर्मल डिलीवरी होने से कोई नहीं रोक सकता। आई होप कि जो जानकारी मैंने दिया है, अगर वो आपके बॉडी में सिम्टम्स नज़र आ रहे हैं तो आपको इंतज़ार करना बेकार है, आपको नॉर्मल डिलीवरी नहीं होने वाली है, सीजर ही होगी। इसलिए अपने आप को, अपने मन को समझाइए कि हाँ मेरी सीजर डिलीवरी होने वाली है, कोई दिक्कत नहीं है, सीजर में भी बहुत जल्दी रिकवरी हो जाती है, तो आपको टेंशन नहीं लेना है, आपको स्ट्रेस बिल्कुल नहीं लेना है। मिलते हैं इसी तरह अच्छे और नए वीडियो में, और अगर आपकी कोई क्वारी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा, उस पर वीडियो ज़रूर बनेगा। बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद। आप अपना प्रेगनेंसी एंजॉय करें।